हेलो, नमस्कार। मेरा नाम अरुण मामपल्ली है और आज मैं एक छोटा प्रेजेंटेशन प्रेजेंट कर रहा हूँ जो semiconductor fab in India के विषय में है। इसके टेन स्लाइड्स इंग्लिश में बना है और मेरा एक्सप्लेनेशन जितना कर सकूँ मैं हिंदी में करने का कोशिश करता हूँ। तो हम सीधे टॉपिक में चलते हैं। What and why of semiconductor fab. Semiconductor fab या semiconductor फाउंड्री होता क्या है और किस लिए इंडिया में semiconductor फाउंड्री होनी चाहिए। हम सब जानते हैं कि इंडिया सॉफ्टवेयर के फील्ड में ऑलरेडी एक पावर हाउस है और हार्डवेयर, इलेक्ट्रॉनिक हार्डवेयर के फील्ड में पिछले दो तीन वर्षों में बहुत सारे असेंबली, टेस्टिंग, मार्किंग और पैकेजिंग, ATMP बोलते हैं, यूनिट्स इंडिया में शुरू किया है, शुरू हुआ है, जिसके कारण made in India, जो पार्ट्स इंडिया में असेंबल्ड है, जो प्रोडक्ट्स इंडिया में असेंबल्ड है, मोबाइल फोन्स वगैरह, उनका वॉल्यूम बढ़ चुके हैं। मगर इन प्रोडक्ट्स में, जैसे कि मोबाइल फोन्स में जो semiconductor chips यूज करते हैं, वो अभी भी इंडिया के बाहर से इंपोर्टेड है। इंडिया में semiconductor fab, ये chips बनाने वाले semiconductor fab commercial fab नहीं है। जो छोटे fabs है, एक semiconductor लैब SCL Mohali में है, इसरो के अंडर है, छोटा है और उसमें 180 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी और 200 मिलीमीटर वेफर साइज चलता है। DRDO का सितार नाम का एक छोटा fab है और IISc का सेंस और IITs में इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट के अटैच्ड छोटे fabs है, वो ज़्यादातर R&D में फोकस करता है, R&D और प्रोटोटाइपिंग में फोकस करता है। पिछले 15-20 ईयर से बहुत सारे अटेम्प्ट्स हुए हैं इंडिया में एक कमर्शियल semiconductor fab फाउंड्री खोलने का, मगर कुछ टेक ऑफ नहीं हुआ है। और बाकी स्लाइड्स में मैं fab के fundamentals, market, reasons for India to open one सब दिखाता हूँ। तो ये वेफर, डाई, चिप और फाइनल प्रोडक्ट कैसे होते हैं, तो मिडिल में जो मैं पिक्चर मैंने दिखाया है, ये एक मोबाइल फ़ोन, स्मार्टफोन का अंदर का पिक्चर है। ये सब पिक्चर्स इंटरनेट से लिया हूँ और इसका लिंक मैं नीचे दिया हूँ। आप देख सकते हैं कि एक मोबाइल फ़ोन के अंदर बहुत सारे तरह तरह के आईसीज होते हैं, तरह तरह के chips होते हैं। CPU तो है ही, मेमोरी, रैम होता है और इसके अलावा भी नेटवर्क आईसी, ऑडियो आईसी जैसे बहुत सारे आईसीज है, because आजकल के स्मार्टफोन्स तो सिर्फ फ़ोन का उपयोग ही नहीं है, इंटरनेट, ऐसे चीज़ों में कम्युनिकेशन रिलेटेड बहुत सारे chips इसके अंदर होते हैं। ये सब आईसीज जो आप इधर देख रहे हैं उसमें लेफ्ट साइड में मैंने एक रिप्रेजेंटेटिव पिक्चर दिया है और राइट साइड में दो रिप्रेजेंटेटिव पिक्चर दिया है। इसके अंदर जो चिप है वो ज़्यादातर silicon से बनता है और इसका स्टार्टिंग पॉइंट है silicon वेफर, जो डिफरेंट डिफरेंट साइजेस के आते आते हैं, फोर इंच सिक्स इंच वगैरह है, बट आजकल ज़्यादातर एट इंच यानी कि 200 मिलीमीटर और 12 इंच यानी कि 300 मिलीमीटर ज़्यादा इस्तेमाल होता है। नए नए fabs जो खोलते हैं 300 मिलीमीटर का खोलते हैं, 200 मिलीमीटर थोड़ा ओल्डर fabs है। 200 मिलीमीटर या 300 मिलीमीटर इसका डायमीटर है, पूरा लेफ्ट से लेके राइट तक या ऊपर से लेके नीचे तक। ऐसे वेफर में आ, बहुत सारे डाइस एक साथ मैन्युफैक्चर कर सकते हैं। एक डाई का साइज चिप की कॉम्प्लेक्सिटी के अनुसार भिन्न भिन्न हो सकते हैं, पर एक मान लीजिए एक साइज है 25 मिलीमीटर इंटू 20 मिलीमीटर। अगर ये साइज एक डाई का है तो ऐसे शायद 100 से अधिक डाई एक वेफर में बना सकता है। और ये पूरा वेफर का प्रोसेस जो थाउजेंड्स ऑफ स्टेप्स होता है semiconductor fab में, ये सब स्टेप्स के बाद ये डाइज अलग-अलग करते हैं, डाइज करते हैं और फिर उस डाइज डाई के जो ऊपर लेवल है बॉन्डिंग पैड वगैरह से कनेक्शंस करके उसको एक आईसी में पैकेज करता है और सिर्फ ये आईसी और फिर ये आईसी प्रोडक्ट में यूज होता है। तो ये एक डाई जो मैंने 25 इंटू ट्वेंटी मिलीमीटर का एग्जाम्पल लिया, उसमें से अगर एक छोटा-छोटा फ्यू फ्यू नैनोमीटर्स का एरिया और वॉल्यूम अगर आप क्रॉस सेक्शन ले तो थोड़ा ऐसा देखेगा जो लेफ्ट साइड में दिखाया है, उसके नीचे ट्रांजिस्टर्स या रेसिस्टर्स वगैरह इंडिविजुअल semiconductor डिवाइसेस होंगे, पर उसमें से कनेक्शंस लेके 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 ऊपर तक लेके आने के लिए टेक्नोलॉजी के अनुसार बहुत सारे लेवल्स की ज़रूरत होगी, मेटल्स, इंटरकनेक्ट्स वगैरह। राइट साइड में जो पिक्चर दिखाया है वो इसका भी एक टू डायमेंशनल क्रॉस सेक्शन का पिक्चर दिखाया है, ये दिखाने के लिए कि सिर्फ ट्रांजिस्टर और जो इंडिविजुअल कंपोनेंट्स के ही नहीं होते हैं, उसके ऊपर बहुत सारे लेवल्स होते हैं ऊपर तक लेके आने के लिए।
Semiconductor वर्ल्ड में टेक्नोलॉजी नोड के बारे में बहुत सारे चर्चे, चर्चा होते हैं। तो ये टेक्नोलॉजी नोड जो भी चिप है, जो भी उस डाई में स्मॉलेस्ट ट्रांजिस्टर होते हैं या स्मॉलेस्ट डिवाइस जो भी होते हैं, उसके साइज के ऊपर डिपेंड करता है। जैसे कि ट्रांजिस्टर के चैनल लेंथ, जो स्मॉलेस्ट ट्रांजिस्टर है उसमें उसका चैनल लेंथ के हिसाब से टेक्नोलॉजी नोड डिफाइन हो जाता है। ये चैनल लेंथ कम करने से चिप फास्टर भी होता है, पूरा वॉल्यूम श्रिंक भी होता है, इसीलिए जो अधिक ट्रांजिस्टर्स एक ही एरिया में पैक कर सकते हैं, millions of transistors in a few millimetre area, और पावर का भी कम ज़रूरत पड़ता है। इसलिए कोशिश हमेशा ये होता है कि एडवांस टेक्नोलॉजी नोड्स मतलब कम चैनल लेंथ वाले टेक्नोलॉजी नोड्स जैसे कि 10 नैनोमीटर 7 नैनोमीटर तक जाए। पर एडवांस टेक्नोलॉजी नोड्स में semiconductor फैब्रिकेट करना आ, आसान नहीं है, इसलिए बहुत सारे बहुत सारे कंपनीज ओल्डर टेक्नोलॉजी नोड्स में काम करते हैं, बट बहुत कम कंपनीज हैं जो 10 नैनोमीटर 7 नैनोमीटर या उसके भी नीचे 3 नैनोमीटर 5 नैनोमीटर वगैरह में कोशिश कर रहे हैं। अगर हम देखें तो ये फैब बहुत ही कॉम्प्लेक्स इक्विपमेंट से भरा हुआ है, कॉम्प्लेक्स और कॉस्टली। एक इक्विपमेंट का भी cost tens of millions of dollars या hundreds of millions of dollars तक जा सकता है। और ये पूरा प्रोडक्शन लाइन ऑटोमेटेड होता है, ऊपर uh, से ऑटोमेटेड रोबोटिक जैसे चैनल्स के थ्रू ये wafers को सिक्योर बॉक्सेस में लेके हर मशीन में लोड करता है और ये पूरा प्रोसेस ऑटोमेटेड होता है। आ, इसके बारे में वीडियोस यूट्यूब में अवेलेबल है, आप देख सकते हैं। इन वीडियोस से थोड़ा स्नैपशॉट्स में इधर दिखाया हूँ, पर इधर इसलिए दिखाया कि एक semiconductor fab खोलना और उसको ऑपरेट करना और उनसे प्रोडक्ट्स बनाना और वो प्रोडक्ट्स अच्छे यील्ड वाले प्रोडक्ट्स बनाना बहुत ही मुश्किल काम है। मगर अगर पूरा मार्केट देखे तो semiconductor market globally left side में जो चार्ट दिखाया है 10 इयर्स का 2015 से लेके 2025 तक का ग्लोबल प्रोडक्ट मार्केट दिखाया है लेफ्ट साइड में। ये प्रोडक्ट के अनुसार है, तो राइट साइड के में आप देख सकते हैं कि बहुत तरह तरह के प्रोडक्ट्स है, सीपीयूज है और एनालॉग है। प्रोडक्ट्स या पार्ट्स बोल सकते हैं। ये सब पार्ट्स एक प्रोडक्ट के अंदर जाता है, जैसे कि हमने देखा मोबाइल फ़ोन के अंदर सीपीयू होगा और डिफरेंट कम्युनिकेशन Chips होंगे। ये कम्युनिकेशन Chips अधिक ज़्यादातर एनालॉग टाइप का होता है, बाकी सीपीयू, रैम वगैरह डिजिटल टाइप का होता है। और एनालॉग का भी इसमें 100 बिलियन डॉलर के आसपास 2025 तक मार्केट प्रेडिक्टेड है और पूरा प्रोडक्ट्स 650 बिलियन डॉलर 2025 तक प्रेडिक्टेड है। 2025 में अगर देखे जाए तो इसमें फाउंड्री मार्केट का शेयर करीबन 97 बिलियन डॉलर का है। लेफ्ट साइड में चार्ट है वो प्रोडक्ट के हिसाब से है, राइट साइड में ऊपर चार्ट है वो फाउंड्री मार्केट, इस इस मार्केट में फाउंड्री में कितना बिलियन डॉलर्स होता है उसका पिक्चर है। तो 97 बिलियन डॉलर है। उसमें 30 बिलियन डॉलर के आसपास ओल्डर टेक्नोलॉजी नोड्स का है, जैसे कि 28 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी नोड के ऊपर। तो ये दिखाता है कि वो older technology nodes really older नहीं है, वो अभी भी चलता है, चल रहा है और चलेगा। और एनालॉग ज़्यादातर उसमें आता है। Twenty eight nanometer technology node पे 12 बिलियन के आसपास प्रेडिक्टेड है 2025 तक और 28 के नीचे 55 billion dollar foundry market predicted है। ये भी नोट कर लीजिए कि 2020 इस साल में 76 बिलियन डॉलर के मार्केट प्रेडिक्टेड है। कोरोना कोविड के होने के बावजूद भी semiconductor मार्केट स्ट्रांग है, semiconductor फाउंड्रीज स्ट्रांग परफॉर्म कर रहा है और वो बहुत सारी कंपनियां एक्सपैंड करने की भी कोशिश कर रहे हैं। T S M C U S में 12 बिलियन डॉलर के प्लान्स का प्लान कर रहे हैं। samsung साउथ कोरिया में advance technology nodes 3 nanometer 5 nanometer पर बहुत सारे आगे बढ़ने का कोशिश कर रहे हैं। और 2020 में जैसे कि मैंने बोला एक पूरा साल का 76 बिलियन डॉलर के आसपास का प्रेडिक्शन है। तो अगर देखे जाए तो एक क्वार्टर में वो 19 बिलियन के डॉलर के आसपास होगा, जिसमें से 18 billion dollar top 10 players first quarter में टॉप 10 प्लेयर्स के कंट्रीब्यूशन 18 बिलियन डॉलर है। ये टॉप 10 प्लेयर्स के नाम इधर लिस्टेड है, ये भी इंटरनेट से लिया हुआ पिक्चर है। उसमें से दो तरफ के है, एक है प्योर प्ले फाउंड्री जो अपना कोई प्रोडक्ट नहीं बनाता है पर दूसरे कंपनियों के लिए Chips बनाता है। ये हो सकता है कि कंपनी ए में contain a chip that is designed and owned by company B but fabricated in a fab owned by a company C. तो जो कंपनी सी है, जो प्योर प्ले फाउंड्री अगर है तो वो सिर्फ Chips बनाता बनाता है अन्य कंपनियां के लिए, ये खुद का प्रोडक्ट्स नहीं है। एक इसमें जो भी है इंटीग्रेटेड डिवाइस मैन्युफैक्चरर जो अपने लिए भी Chips बनाता है और दूसरे कंपनियों के लिए भी फाउंड्री सर्विस प्रोवाइड करता है। हम आगे बढ़ते हैं। इंडिया में रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उनके ministry of electronics and IT MeitY के थ्रू दो स्कीम्स अनाउंस किए, तीन स्कीम्स अनाउंस किए हैं, जिसमें दो स्कीम semiconductor industry के लिए यूजफुल हो सकते हैं। एक है इलेक्ट्रॉनिक manufacturing क्लस्टर्स मॉडिफाइड, जिससे, जिसके through 50% reimbursement on land cost offer कर रहा है, और ये उसमें कॉमन फैसिलिटी सेंटर्स के लिए भी बहुत सारे इंसेंटिव्स दिया है। कॉमन फैसिलिटेशन सेंटर इसलिए इंपॉर्टेंट है कि एक semiconductor fab एस्टैब्लिश करने के पहले बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड चीज़ों की ध्यान देना चाहिए, चाहिए, जैसे कि uninterrupted unfluctuating power supply, plenty of water, it can, it should never go dry, और केमिकल यूनिट्स के सप्लाई चेन, और world class waste management and safety. तो ये सब चीज़ें अगर कॉमन फैसिलिटी सेंटर के थ्रू एस्टैब्लिश करता है तो उस क्लस्टर में बहुत सारे semiconductor fab यूनिट्स आके उनके यूनिट्स खोलने के लिए तैयार हो सकता है। दूसरा स्कीम है स्पेक्स, जो semiconductor chips और इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स मैन्युफैक्चर करने के लिए, प्रमोट करने के लिए इंसेंटिव्स ऑफर किया है। 25% रीइंबर्समेंट ऑन कैपेक्स, और कैपेक्स में plant machinery, equipment, associated utilities, research and development और टेक्नोलॉजी ट्रांसफर, ये सब इंक्लूडेड है। ये गुड्स के लिस्ट में आप देख सकते हैं कि इंटीग्रेटेड सर्किट्स लिस्टेड है और एनालॉग आईसी भी लिस्टेड है। Minimum 100 crore investment threshold limit है, अपर लिमिट नहीं है। समरी पॉइंट्स मैंने तीन चार पॉइंट्स लिखे हैं, ये एग्जॉस्टिव सजेशंस नहीं है, पर थोड़ा टिप्स के रूप में दिया हूं मैंने। आ, एक ही फैब में आ, दो या तीन या चार टेक नोड्स हो, हो, हो सकता है, पर उसके हिसाब से कॉस्ट ऊपर नीचे आ, होने की चांसेस है। आ, एक चीज़ पे हमें ध्यान देना चाहिए कि इंडिया अगर फैब नया ट्राई कर रहे हैं तो सीधा एडवांस टेक्नोलॉजी नोड्स में खोलने की कोशिश बहुत मुश्किल होगा। आ, थोड़ा मिड, मिड एज्ड या थोड़ा ओल्डर टेक्नोलॉजी नोड्स पे ध्यान दे तो हम टेक ऑफ कर सकते हैं। और एनालॉग में अभी भी बहुत सारे chips 180, 130 वगैरह टेक्नोलॉजी नोड्स में बन रहा है, बना रहा है, और तो उस, उसके आसपास के टेक्नोलॉजी नोड्स में फैब खोलना थोड़ा कम कॉस्टली भी हो सकता है। और एनालॉग इसलिए भी इम्पोर्टेंट है कि 5G जब बहुत पॉपुलर और कॉमन होगा, तब बहुत सारे chips और 5G पॉपुलर करना करने और बनाने के लिए भी बहुत सारे चीज़, बहुत सारे chips के आवश्यकता है और इसीलिए एनालॉग में भी एनालॉग में बहुत market भी हो सकता है। और ये डेटा सिक्योरिटी और डिफेंस सिक्योरिटी के रीजंस में भी, के रीजन से भी इंडिया में ही fab होना बहुत ज़रूरी है। ये सब चीज़ें आगे बढ़ाने के लिए, पॉलिसीज़ को एक्सपेडाइट करने के लिए, इन्वेस्टर्स को गाइड करने के लिए, मदद करने के लिए, फॉलो अप करने के लिए ये अच्छा होगा अगर प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस के थ्रू कोई टेक्नोक्रेट को फुली इस पे डेडिकेट करे, जिसको semiconductor market का, semiconductor industry का, टेक्नोलॉजी का और fab ऑपरेशंस का अच्छा नॉलेज है। ये मेरा फाइनल स्लाइड है जिसमें मैंने मेरे तीन आर्टिकल्स के स्नैपशॉट्स दिए हुए हैं, आप इंटरनेट में पढ़ सकते हैं और मेरा ईमेल आईडी दिया हुआ है। अगर आप इस एरिया में इंटरेस्टेड है और कुछ इंडिया के मदद के लिए करने के लिए उत्सुक है, ज़रूर कांटेक्ट करें। जितना चाहे मैं आपको रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। धन्यवाद।